Hello and welcome back students, welcome back to Vision Academy. So आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन, आप में से जो भी लोग CET एग्जाम को अटेम्प्ट करने वाले हैं BCA, BBA, BBM या फिर BMS के लिए, तो उन सभी लोगों के लिए फाइनल डेट जो है एग्जाम का वो रिलीज़ कर दिया गया। इसके पहले बोला जा रहा था कि 27 से लेकर 29 मई के बीच में, मतलब ये तीन डेट्स को एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। बट मुझे जहाँ पे तक ये लगता है कि रजिस्ट्रेशंस, क्योंकि अगर हम देखें तो 18, ओके, पहले तो अगर हम बात करें तो एटीन्थ ऑफ अप्रैल तक जो डेट दिया गया था वहाँ तक अगर हम देखें तो वहाँ तक जो रजिस्ट्रेशंस हुए थे वो 50,000 के आसपास वहाँ पे रजिस्ट्रेशंस हुए थे। उसके बाद में अगर हम देखें तो उसके बाद में जो रजिस्ट्रेशन थे वो लाइक यहाँ पे अभी तक रिवील नहीं हुआ है कि क्या एग्जैक्ट नंबर्स हैं रजिस्ट्रेशंस के। तो इसकी वजह से, और जहाँ तक मुझे मेरा एक्सपेक्टेशन है, ये जो रजिस्ट्रेशन का नंबर है 75,000 एट एन मैक्सिमम होगा, उसके आगे अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं हुए होंगे। एंड जिसकी वजह से इन्होंने डेट्स को काफ़ी एक्सटेंड कर करके कर करके फिफ्थ ऑफ मे तक लाया था। तो अब फाइनली इन्होंने ओके ड्यू टू रजिस्ट्रेशंस कम होने की वजह से इन्होंने फाइनली यहाँ पे डेट को रिलीज़ कर दिया एग्ज़ाम के लिए। तो डेट जो रिलीज़ किया गया है यहाँ पे वो है M A C T B, B C A, B B A, B M S, B B M, M B A integrated या फिर M C A integrated C E T का जो एग्ज़ाम डेट है वो रखा गया ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मे। तो सभी स्टूडेंट्स का एक ही दिन होने वाला है एग्ज़ाम का, यहाँ पे शिफ्ट वाइज एग्ज़ाम को नहीं रखा गया, सभी स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम एक ही दिन में हो जाएगा जो कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मे है। तो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मे ये आप लोगों के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट डेट अब हो जाता है इस महीने का। आप में से जो भी लोग CET एग्ज़ाम को के लिए अटेम्प्ट करने वाले हैं, और देखो इसी के साथ मैं कुछ और भी चीज़ें बता देता हूँ। Hall Ticket के बारे में जो आप बात कर रहे हैं, अगर ट्वेंटी नाइन्थ मई यहाँ पे फिक्स डेट है तो एक्सपेक्टेशन है नाइनटीन्थ या फिर ट्वेंटियथ, इन दो डेट में से किसी भी एक दिन आपको Hall Ticket मिल जाएगा। So that is an more important update for you. उसके बाद में अगर हम बात करें करेक्शन डेट्स के बारे में, तो करेक्शन डेट्स अभी एक से दो दिन के अंदर करेक्शन के लिए भी डेट्स आ जाने चाहिए। अगर आने वाला होगा, मोस्ट प्रोबेबली आना चाहिए, लेकिन अगर इनकेस कुछ भी यहाँ पे हम प्रोबेबिलिटी मतलब नहीं ले सकते कि अगर हो सकता है शायद ना दें, लेकिन अगर आने वाला है यहाँ पे, एंड मोस्टली मुझे लगता है कि करेक्शन डेट आएगा बिकॉज सभी CET एग्जाम्स के लिए दिया जाता है, तो आपको भी ज़रूर मिलेगा। तो यहाँ पे करेक्शन जो डेट है उसको हम कह सकते हैं कि एक सौ दो, दो दिन के अंदर आ जाना चाहिए। एंड अगर ये लाइक समझ लो कि टेंथ ऑफ मे को आता है तो ये ट्वेल्थ ऑफ मे तक रहेगा, तीन दिन का टाइम हमेशा दिया जाता है। तो उसके बाद में फिर लगभग आपका एक पाँच छः दिन के अंदर में फिर आपका जो Hall Ticket होगा वो भी आपको मिल जाएगा थोड़े दिन के अंदर ही, एंड then उसके बाद में आपका एग्जामिनेशन होगा। तो प्रिपरेशन को स्पीड अप करने की ज़रूरत है आपको, ठीक है। उसके लिए हम आपके साथ में कंटिन्यूसली बने हुए हैं। मॉक टेस्ट शुरू कर दिया है हमने, okay, mock test is already started, साथ में उसी के पार्ट टेस्ट भी शुरू हो चुका है। मॉक टेस्ट में अगर आपने एनरोल नहीं किया है तो आप पार्ट टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं, और अगर आप मॉक टेस्ट को एनरोल करना चाहते हैं तो आप उसके लिए भी कर सकते हैं, अभी भी आप उसको लिए रजिस्टर कर सकते हैं, ओके।
कुछ लोग डिमांड कर रहे थे कि सर 399 में वापस मॉक टेस्ट को लेके आइए, प्लीज़ 399 में वापस मॉक टेस्ट को ले। तो we are deciding on to that thing, जल्दी हम उसके ऊपर डिसाइड करके आपके लिए एक अपडेट लेके आ जाएंगे। So for that don't forget to subscribe us. और डेट अब यहाँ पे आपको Final date मिल गया है, तो Final date के हिसाब से आप प्रिपरेशंस को अपना स्पीड अप कर लीजिए। और कोई भी और डाउट हो तो नीचे कमेंट करके हमको बताना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and good bye.